जब बात इंग्लिश बोलना सीखने की आती है तो इंग्लिश ग्रामर का बहुत बड़ा रोल नहीं होता, क्योंकि ग्रामर की बारीकियों को अगर आप नहीं भी जानते हैं तो भी आप इंग्लिश बोलना सीख सकते हैं। लेकिन फिर भी इतनी ग्रामर तो आनी चाहिए कि आपको ये पता लग पाए कि सेंटेंस को मैं कैसे बना सकती हूँ। तो एक बेसिक ग्रामर का नॉलेज होना ज़रूरी है और उससे पहले आपको बेसिक कुछ छोटी छोटी चीज़ों का पता होना चाहिए। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में मैं एक एक करके स्लाइड्स रखती हूँ, आपको समझाती हूँ। हो सकता है आपको पहले से पता हो या ना पता हो, कोई कंफ्यूजन हो तो ध्यान से वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले स्लाइड, यहाँ पर कितने सेंटेंसेस हैं कोई आपसे पूछे, यहाँ पर तीन फुल स्टॉप हैं, एक दो तीन, तो आप कहेंगे कि यहाँ पर तीन वाक्य है या सेंटेंसेस है। अब अगर कोई आपसे पूछे यहाँ पर कितने वर्ड्स हैं, तो यहाँ पर ग्यारह वर्ड्स हैं। अब कोई आपसे पूछे कि कितने लेटर्स हैं इंग्लिश के, तो यहाँ पे एक दो तीन इस तरह से आप काउंट करेंगे तो टोटल फोर्टी लेटर्स हैं। अब मैं आपको बताती हूँ तीनों सेंटेंसेस में सब्जेक्ट क्या है। किसी भी सेंटेंस में एक सब्जेक्ट, एक वर्ब और एक ऑब्जेक्टिव पार्ट होता है। वर्ब से पहले जो भी आया वो सब्जेक्ट है और वर्ब के बाद जो आए वो ऑब्जेक्टिव पार्ट है। तो रवि is my friend, यहाँ पे वर्ब है इज, तो उससे पहले आ रहा है रवि, तो ये मेरा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट वो होते हैं जिसके बारे में उस सेंटेंस में बताया जाता है या फिर उस सेंटेंस में जो किसी काम को करता है या कर रहा होता है ठीक है, इस सेंटेंस में he helps me, वो मेरी मदद करता है। यहाँ पे हेल्प है आपकी वर्ब, यानी मदद करना, किसी काम को करना, ये होती है वर्ब। या फिर is, M, are, where, ये सभी होती हैं आपकी ऑक्सिलरी वर्ब्स। लेकिन लेकिन होती तो वर्ब है, ठीक है। ये आपको ये बताती है कि कोई भी काम अगर हो रहा है या किसी भी सब्जेक्ट के बारे में वो वो प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर में है, यानी उसकी स्टेट के बारे में, उसकी अवस्था के बारे में बताया जाता है। जैसे मैंने कहा रवि मेरा दोस्त है, रवि is my friend, तो ये प्रेजेंट की बात है, इसीलिए इज कहा। अगर मैं कहती रवि वाज my friend तो ये होती पास्ट की बात, है ना। फिर थर्ड सेंटेंस में इज मेरी वर्ब है, उससे पहले सब्जेक्ट यहाँ पे है सिंगिंग, जो कि सिंगिंग सब्जेक्ट है। अब देखते हैं सब्जेक्ट क्या होता है। ये एक नाउन होता है। नाउन का सीधा सा मतलब है नेमिंग वर्ड या नाम। किसी का भी नाम, चाहे वो मेरा नाम हो, एनी प्लेस और एनीथिंग, किसी का भी नाम हो, तो वह नाउन के कितने टाइप्स होते हैं english speaking course में समझाने की ज़रूरत नहीं है, ग्रामर में ज़रूरी है। आप सिर्फ इतना समझिए, नाउन यानी नाम और नेमिंग वर्ड। अभी जो नाउन होता है ये या तो सिंगुलर और प्लूरल होगा। अगर एक से ज़्यादा होगा तो प्लूरल और एक से कम होगा तो सिंगुलर। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स मैंने दिए हैं, देखिए। सिंगुलर फॉर्म में है राहुल, और जब वो प्लूरल फॉर्म में होगा राहुल एंड रोहन, एक से ज़्यादा होगा तो वो प्लूरल हो जाएगा। फिर है फादर, मदर, ये है सारे सिंगुलर फॉर्म। फादर एक ही है, मदर एक की बात हो रही है। फिर प्लूरल फॉर्म में अगर हम बोलेंगे पेरेंट्स, तो वो फादर मदर दोनों को मिला के पेरेंट्स, एक से ज़्यादा। प्लूरल फॉर्म में देखिए पेन्स, अगर एक होता तो पेन होता जो कि सिंगुलर फॉर्म में होता, और एक से ज़्यादा पेन है तो वो प्लूरल फॉर्म में है। सिंगुलर फॉर्म में मैन, अगर वो प्लूरल फॉर्म हो जाएगा तो वो मेन हो जाएगा। Woman singular form plural form में होगा तो वो वुमेन। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, अच्छे से देख लीजिए। चलिए अगले स्लाइड पे चलते हैं। यहाँ पे देखिए, कोई भी सब्जेक्ट, जैसे मैंने आपको बताया है कि नाउन हो सकता है जो कि राम है, किसी का नाम, उसी तरह से कोई भी सब्जेक्ट प्रोनाउन हो सकता है। यानी कि सब्जेक्ट में या तो नाउन आता है, प्रोनाउन आता है। अच्छा, प्रोनाउन क्या होते हैं? जैसे कि he, I, we, you, these, those, that, it, ये सभी प्रोनाउन होते हैं। और फिर इन प्रोनाउंस की अलग अलग फॉर्म्स भी होती हैं। अच्छा, सब्जेक्ट या तो एक नाउन हो सकता है या एक प्रोनाउन हो सकता है। अच्छा, जो प्रोनाउन होता है, आपकी नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए कि रिप्लेस नाउन, प्रोनाउन वो होता है जो नाउन को रिप्लेस करता है। अब जैसे इस सेंटेंस को देखिए, Ram is my friend, okay, he helps me. अगला sentence, singing is his habit. ये ही, यहाँ पे ही यानी वो, ये वो कौन है? ऑब्वियसली वो राम है। मैं चाहती तो यहाँ राम लिख सकती, राम हेल्प्स मी, ऐसे। बार बार राम कहने की जरूरत नहीं है, इसीलिए हम राम की प्लेस में ही का यूज करेंगे। यानी जिसने यानी यहाँ पे रवि को रिप्लेस कर दिया, वही प्रोनाउन कहलाता है। ओके, अब ये जब टेबल आपके सामने है, ये जो टेबल आपके सामने है ना, first person, second person, third person, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मान लीजिए मैंने ऐसे कहा कि आप ऐसा करिए कि डज का यूज़ हमेशा थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ होता है, तो third person singular he, she, it, these, that, इनके साथ डज होता है। अच्छा, मैंने ऐसे कहा कि वाज का यूज हमेशा सिंगुलर के साथ होता है। तो ये जो टेबल है ये आपको अपने नोटबुक में नोट कर लेना होगा और याद कर लेना है। अच्छा, अब एक टेबल आपके सामने रखती हूँ। देखिए यहाँ पे इस टेबल में देखिए, जब कोई पास हो और एक हो तो दीज और these, okay, और दूर हो तो दैट। जब कोई पास हो और एक से ज्यादा हो तो these, T H E S E, और अगर दूर हो और एक से ज्यादा हो तो those, T H O S E. अगला स्लाइड देखिए। अब इस स्लाइड में देखिए मैं क्या कह रही हूँ कि सब्जेक्ट मैंने आपको बताया कि नाउन तो हो ही सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है, या फिर जब आप जब भी कोई वर्ब सब्जेक्ट में आती है तो या तो उसके साथ I N G लगेगा, लगाना पड़ेगा। ठीक है, जैसे मैंने कहा गाना गाना उसकी आदत है, तो सब्जेक्ट है गाना गाना, क्योंकि गाने के बारे में बात हो रही है, और तो गाना तो चूंकि एक वर्ब है, एक क्रिया है, तो जब भी सब्जेक्ट में कोई क्रिया आएगी तो उसके साथ I N G जरूर लग सकता है। अगर I N G लगेगा लगा देंगे तो वो बन जाएगा जिरंड। या फिर आप सिंग से पहले टू लगा दे, means to sing is his habit. दोनों ही सेंटेंस बिल्कुल सेम है। कोई भी वर्ब आए उसके साथ या तो जिरंड बनाना होगा, मीन्स उसके साथ I N G add करना होगा, और या फिर उससे पहले टू लगा देना है। To sing, to read, to run etcetera. अच्छा, जिरंड हो चाहे इन्फिनिटिव हो, यानी सब्जेक्ट में वर्ब के साथ I N G लगा दे या वर्ब से पहले तो लगा दे, जिरंड और इन्फिनिट बना दे। ये जिरंड और इन्फिनिटिव आखिर है तो नाउन ही। अच्छा, अब आप सोचेंगे कि क्या इतना डिटेल्स में जाना जाने की ज़रूरत है? बिल्कुल नहीं। आप किसी सेंटेंस को बोलना सीख रहे हैं, english speaking सीख रहे हैं, ग्रामर नहीं सीख रहे हैं, इसीलिए मैं आपको डिटेल्स में नहीं जा रही हूँ, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा बेसिक आइडिया आपको दे रही हूँ ताकि दिमाग में रहे कि अच्छा, सेंटेंस में अगर मेरा सब्जेक्टिव वर्ब होता तो मैं उसके साथ या तो I N G लगाऊंगी या उससे पहले टू लगाना है। ये सारे सेंटेंसेस हैं, आप देख लीजिए अच्छे से। मूव करते हैं अगले स्लाइड पे। हमने ये देखा कि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट होता है, फिर वर्ब। तो सब्जेक्ट हमने देखा नाउन, प्रोनाउन, जिरंड या फिर इन्फिनिटिव। अब जब बात आती है वर्ब की, तो ये आपको नोट कर लेना अपनी नोटबुक में। एक वर्ब तो होती है मेन वर्ब, जो कि है मुख्य क्रियाएं, जैसे think, play, eat, drink, sleep, teach etcetera. Okay, जिसमें सब्जेक्ट किसी काम को करता है, जैसे सोचना, खेलना, खाना पीना, पढ़ाना, इन सभी को करते वक्त आपके बॉडी के कोई ना कोई पार्ट्स मूव होता है, तो ये सभी है मेन वर्ब्स।
ऑक्सिलरी वर्ब्स, इनका काम होता है सेंटेंस में सब्जेक्ट के स्टेट के बारे में बताना। स्टेट यानी वह किस अवस्था में है, प्रेजेंट में या पास्ट में या फ्यूचर में। तो यहाँ पे तीन तरह के ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं। बी यानी होता, डू यानी करना, हैव यानी कर चुका होना, और एक इसका मतलब होता है पास होना, जो मैंने यहाँ नहीं लिखा, बट इसका दो मतलब होता है, एक तो है कर चुका होना और है पास होना। ठीक है, तो इनके प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर फॉर्म्स देखिए ऑक्सिलरी वर्ब का। जब प्रेजेंट में प्रेजेंट फॉर्म में होगा तब आएगा is, M, R, और बी का पास्ट फॉर्म होगा वाज, वेयर, और फ्यूचर की बात होगी तो will be. फिर डू का प्रेजेंट फॉर्म की बात करेंगे तो इसका डू और डज, फिर पास्ट की बात करेंगे तो डिड, और फ्यूचर की बात करेंगे तो will do. फिर have, have या हैज प्रेजेंट फॉर्म, पास्ट का है हैड और फ्यूचर में है will have. इन सारी बातों का आपको अच्छे से ध्यान में रखना होगा। आप अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए ये पूरा जो टेबल है इसको। अब देखिए मॉडल वर्ब्स, मॉडल वर्ब्स आपको दिख रही हैं can, could, should, would, must, may, might, shall, is, am, are, was, were, has, have, had, will have में के साथ, इनके साथ में लग जाए टू तो भी इनका यूज मॉडल वर्ब्स किस तरह होता है आगे आप आपको सब समझ में आएगा। अब अगला है सेमी मॉडल वर्ब। ये वो मॉडल वर्ब है जो कभी तो मॉडल वर्ब की तरह काम करती है और कभी मेन वर्ब की तरह काम करती है।
ठीक है, तो ये रहा मेरा आज का वीडियो, यहीं पे मैं ख़त्म करती हूँ। आप अब आप सभी से ये रिक्वेस्ट है कि आज तो डे फाइव है और अब तक की वीडियोस डे वन से डे फोर तक के वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो पक्का देख लीजिए, ज़रूरत पड़े तो रिपीटेडली देखिए और उनके नोट्स बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए और उन्हें इम्प्लीमेंट भी कीजिए अपने डे टू डे लाइफ में। जैसे मैंने पहले भी आपको कहा था कि डे टू डे लाइफ में उनको प्रैक्टिस करते रहिए, पुराने हो नए हो सारे आपको करने पड़ेंगे। तो फिलहाल यहीं तक। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.